नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। अगले 30 मिनट आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम प्रीलिम्स 2024 में। अगर यहां से मैं चार नंबर खींच लाता हूं एग्जामिनर से, यूपीएससी से, तो मुझे मजा आएगा और आपको भी आएगा। आइए चालू करते हैं सेशन को। बस आप अपने कान को खुले रखिएगा, हम रिवीजन मोड में रहेंगे और आइए देखते हैं कि इस चीज को आपने पढ़ा नहीं पढ़ा, तो सुन लीजिए। पहला टॉपिक मेरे सामने आ रहा है कोलंबो प्रोसेस। कोलंबो प्रोसेस आइए देखते हैं क्या है। कोलंबो प्रोसेस एक रीजनल कंसल्टेटिव प्रोसेस है जो कि ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट को मैनेज करता है, कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर को मैनेज करता है for Asian countries of origin. समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यहां पे लेबर की बात की जा रही है, ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट की बात की जा रही है। क्या भारत इसका मेंबर है? बिल्कुल। Afghanistan, Bangladesh, China, Cambodia, India, Indonesia, Nepal, Pakistan, Philippines, Sri Lanka, Thailand, Vietnam, ये इसके पार्ट हैं। India has been a part since establishment of Colombo process. तो पहला सवाल आने की बहुत बड़ी उम्मीद हो सकती है कोलंबो प्रोसेस पे। अगला देखते हैं, ये काफी बार आपने न्यूज में देखा होगा, GANHRI, G A N H R I, आखिर ये है क्या? Global alliance of national human rights institutions हैं जो एक्रेडिट करते हैं कंट्रीज के नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशंस को। ये रिकॉग्नाइज किया गया था ट्रस्टेड पार्टनर का, यूनाइटेड नेशंस का ट्रस्टेड पार्टनर है। 1993 में एस्टैब्लिश होता है as the international coordinating committees on national institutions for the promotion and protection of human rights के बारे में है ये। तो इसी ग्लोबल अलायंस को बोला जाता है। और भारत का फिलहाल नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का डिफरमेंट किया गया है, उसके टैग का, उसके स्टेटस का। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। India also is a member of this GANHRI. इसका सेक्रेटेरिएट जेनेवा में है, जेनेवा में है। अगला देखते आइए, अगला टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, शेनेगन वीजा। शेनेगन वीजा आपने नॉर्मली सुना होगा। शेनेगन वीजा की बात जब करते हैं तो आपके दिमाग में आनी चाहिए यूरोप की कंट्रीज, जहां पे एक वीजा लेकर आप लगभग सारे कंट्रीज को घूम सकते हैं जो शेनेगन वीजा के पार्ट हैं। 29 कंट्रीज इसका पार्ट है, 29 कंट्रीज इसका पार्ट है जहां आप एक वीजा लेकर सब जगह घूम सकते हैं। तो ये ट्रैवल डॉक्यूमेंट है, एक लीजिए, उनतीस कंट्रियों में घूमिए। अब यहां पे एक इमेज, अगर आप इसको गौर से देखेंगे तो देखेंगे क्या हर European Union country Schengen visa का पार्ट है? नहीं है ऐसा। तो ऐसी कौन सी यूरोपियन यूनियन कंट्री है जो शेनेगन का पार्ट नहीं है? आपको बता दें, आयरलैंड है जो यूरोपियन यूनियन का पार्ट है पर शेनेगन का नहीं है। रोमानिया है, बुल्गारिया है, तीन ऐसी कंट्री मिली। क्या ऐसी कोई कंट्री है जो यूरोपियन यूनियन का पार्ट तो नहीं है पर शेनेगन का पार्ट है? हाँ, ये भी सही है इसमें। जैसे आप नॉर्वे को देखेंगे, स्विट्जरलैंड को देखेंगे, ये यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं है पर ये शेनेगन का पार्ट है। तीसरा, अगर आपको हम दिखाएं कि दोनों का पार्ट है तो जितना आपको पर्पल कलर दिख रहा है वो शेनेगन का पार्ट भी है, यूरोपियन यूनियन का पार्ट भी है। तो याद रखिएगा, इट इज नॉट मैंडेटरी कि आप यूरोपियन यूनियन के पार्ट हो तभी आपको शेनेगन मिलेगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे। अगले टॉपिक पे हम बढ़ते हैं, अफानासी निकितिन सी माउंट। ये हमें दिखा था अखबार में, बहुत चला था। आपको बता दें अफानासी निकितिन सी माउंट है कहां पे? ये मेरा इंडियन ओशन है। इंडियन ओशन के इक्वेटर के नीचे, इक्वेटर के नीचे अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा अफानासी निकितिन, आपको दिख जाएगा, जो कहा जाता है कोबाल्ट रिच है, तीन हजार किलोमीटर दूर है भारत के कोस्ट से, कोबाल्ट निकल मैंगनीज भरपूर है। श्रीलंका ने यहां अपना क्लेम कर रखा है, भारत भी अब अपना क्लेम करेगा यहां पे अफानासी निकितिन। अगला है आयरन क्लैड कमिटमेंट।
ये टॉपिक न्यूज में रहा है, आयरन क्लैड कमिटमेंट किसके रेफरेंस में है, सवाल बनेगा पीटी में, किसके रेफरेंस में? तो यूएस का आयरन क्लैड कमिटमेंट है फिलीपाइंस को, backed by mutual defence treaty which was signed between the Republic of the Philippines and the US in 1951। तो यूएस का आयरन क्लैड कमिटमेंट है जो एक्सटेंड करता है नाटो अलाइज को भी under article 5 of the Washington treaty. ये है आयरन क्लैड कमिटमेंट कि हम तुम्हारे साथ हैं, चिंता मत करो। तो फिलीपाइंस के रेफरेंस में, यूएस फिलीपाइंस के रेफरेंस में आयरन क्लैड कमिटमेंट आया। अगला देखते हैं जॉल्ट्स या जे लॉट्स। जे लॉट्स क्या है? Joint logistics over the shore project. ये गाजा के आसपास मेडिटेरेनियन सी में यूएस ने अपना जेलॉट्स बनाया। ये क्या है? ये फ्लोटिंग पियर है off the coast of Gaza to facilitate the delivery of humanitarian aid. अगला देखते हैं जल्दी से, अगला टॉपिक है याउंडे डिक्लेरेशन। याउंडे डिक्लेरेशन क्या है, कहां? पहले आपको बताना है याउंडे है कहां, नीचे कमेंट करके बताइए कि याउंडे है कहां पे। आपको बता दें 11 अफ्रीकन की कंट्री मिलती है और बोलती है भाई बड़ा बर्डन है मलेरिया का, तो मलेरिया के ऊपर डिक्लेरेशन साइन हो रहा है जिसका नाम है याउंडे डिक्लेरेशन, और एक्सेलरेटेड एक्शन लिया जाएगा to end deaths from the malaria disease. Malaria disease से डेथ को रोकने के लिए याउंडे डिक्लेरेशन अफ्रीका में हो रहा है। अफ्रीका में तो हमसे मतलब नहीं है अफ्रीका में हो रहा है, पर आपको बताना है Yaounde Y A U N D Y A O U N D कहां पे है, नीचे कमेंट करके बताइए, तुरंत बताइए। अगला अफ्रीका क्लब क्या है? अफ्रीका क्लब क्या है? अगर आता है पेपर में तो घबराइएगा मत, अब आपके पास ये एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक का भी भंडार है। अफ्रीकन क्लब क्या है? An alliance of African multilateral financial institutions. तो अफ्रीका के मल्टीलैटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का क्लब है, अलायंस है, which are African owned and controlled, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को अफ्रीका ओन और कंट्रोल करता है। It was launched at the 37th African Union summit. तो अफ्रीका क्लब उन लोगों के लिए है, उन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए जो अफ्रीका में ओन्ड हैं और वहीं पे कंट्रोल्ड भी हैं। ये मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं जिन्होंने अपना एक अलायंस बनाया, उसका नाम है अफ्रीकन क्लब। ऐसा ही नाम आप आगे सुनेंगे हमसे और पहले भी सुन चुके हैं, पेरिस क्लब। आइए अगला देखते हैं। अगला मेरे सामने बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर, ये लिप्टाको गुरमा। लिप्टाको गुरमा क्या है? एक तरीके से माली, बुर्किना फासो और नाइजर के बीच में एक म्यूचुअल डिफेंस पैक्ट है जिसका नाम है लिप्टाको गुरमा। नाम याद रखिएगा, माली, बुर्किना फासो और नाइजर। माली, बुर्किना फासो और नाइजर के बीच में अगर आप यहां देखेंगे तो यह रहा माली, बुर्किना फासो और नाइजर, इन तीनों के बीच में साइन हुआ है लिप्टाको गुरमा। मतलब क्या है? बोले हम नाटो जैसा बिहेव करेंगे, अगर हमें कोई मारा तो हम सब मिलकर मारेंगे। यह है हमारा लिप्टाको गुरमा और ये यही साइन हो रहा है आपका। बता दे नाइजर, माली और बुर्किना फासो। एक छोटा सा फैक्ट, साहेल रीजन भी यही वाला साहेल रीजन है। साहेल रीजन में यूएन 10 कंट्रीज को मानता है साहेल रीजन। बताइएगा जरा साहेल रीजन क्या है, आपको पहले बताया हुआ है, कमेंट करके बताइएगा व्हाट इज साहेल रीजन, नीचे जल्दी से आइए, हम जल्दी से आगे बढ़ रहे हैं और आइए फटाफट।
अगला इमेज शायद साफ नहीं है, पर नॉर्डिक बाल्टिक एट, NB8 countries कौन सी है? नॉर्डिक बाल्टिक एट हम आपको बता दें, नॉर्डिक बाल्टिक कोऑपरेशन या NB8, याद रखिएगा आपको NB8 भी पूछ सकते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है। NB8 क्या है? रीजनल कोऑपरेशन है जो कि नॉर्डिक और बाल्टिक कंट्रीज। तो नॉर्डिक आपकी ये हो गई, ये नॉर्डिक हो गई और ये तीन मेरी बाल्टिक हो गई। कौन कौन सी अभी बताते हैं। 2000 में डिसाइड हुआ था कि नॉर्डिक बाल्टिक कोऑपरेशन फॉर्मेट बनेगा जिसको हम बोलेंगे NBA, तो 2000 में बना है। इसमें पांच नॉर्डिक कंट्रीज हो गई, वो कौन सी हैं? Denmark, Finland, Iceland, Norway, Sweden. तो यहां की तो आपकी सब आ गई, फिनलैंड हो गया, न्यूडन, स्वीडन हो गया, नॉर्वे हो गया, इधर आपका आइसलैंड भी आ गया, इसमें आइसलैंड भी आ गया और नीचे आपका ये आ गया डेनमार्क। अब कौन सी है बाल्टिक कंट्रीज? ये तीन बाल्टिक है, बाल्टिक सी है मेरा, आपको इमेज से क्लियर नहीं आई यहाँ पे। ये आपकी क्या होना है? Estonia, Latvia, Lithuania, Estonia, Latvia, Lithuania. तो पांच प्लस तीन आठ कंट्रीज है, तो NB8 Nordic Baltic eight countries है, बड़ा इंपॉर्टेंट मेरे लिए। अगला क्या है वीएमआर ट्रायंगल? क्या है वीएमआर ट्रायंगल? 1991 में वीएमआर ट्रायंगल बनता है। 1991 में एक रीजनल अलायंस है to promote cooperation among France, Germany and Poland. तो फ्रांस, जर्मनी और पोलैंड के बीच में एक बनता है ग्रुपिंग, इसका नाम है वीएमआर ट्रायंगल। 1991 में पॉलिटिकल डायलॉग के लिए, cooperation of regional, educational, academic, economic cooperation के लिए, और डेवलपमेंट होगा ना, वेस्ट जर्मनी का भी तो डेवलपमेंट करना है, वेस्टर्न पहाड़ का भी तो डेवलप करना है, इसलिए सामने आ रहा है forum for dialogue and cooperation, VMR triangle. आगे बढ़ते हैं, जल्दी चल रहे हैं हम। वोल्ट टाइफून, वोल्ट टाइफून कहीं सुना है क्या? वोल्ट टाइफून नहीं सुना होगा, सुन लीजिए। State sponsored actor based in China that focuses on espionage and information gathering. ये एक हैकिंग एक्टर है, वोल्ट टाइफून इसका नाम है। ये अटैक करता रहता है, 2021 में भी अटैक किया था। ये वोल्ट टाइफून क्या है? स्टेट स्पॉन्सर्ड है, मतलब चाइना स्पॉन्सर कर रहा है। Actor based in China, state sponsored actor based in China that focuses on espionage, spying, information gathering, Volt Typhoon. अगला देखते हैं, आइए, बहुत इंपॉर्टेंट है मिशन एस्पाइट्स। मिशन एस्पाइट्स आपको पहले भी बताया है, मिशन एस्पाइट्स बहुत न्यूज में रहा है। रेड सी के आसपास जो हाउदी लोग कर रहे हैं घिनौने करतूत, मतलब बम फेंक दे रहे हैं, मिसाइल फेंक दे रहे हैं, किसी का भी शिप जा रहा हो रेड सी से, तो वो जो गल्फ ऑफ येमेन वाला पार्ट है उसको संभालने के लिए मिशन एस्पाइट्स यूरोपियन यूनियन ने चालू किया। और ये बोलता है वन ईयर के लिए है, पर आगे इसको बढ़ाएंगे, रेड सी में मुझे व्यवस्था ठीक करनी है। आपको नीचे कमेंट करके बताना है कि प्रॉस्पेरिटी गार्जियन, प्रॉस्पेरिटी गार्जियन किसका है गेम? प्रॉस्पेरिटी गार्जियन कौन है इसमें कंट्री और ये क्या है? ये दोनों नाम आ सकते हैं, मिशन एस्पाइट्स, प्रॉस्पेरिटी गार्जियन क्या है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ये सवाल आने वाले हैं।
आइए देखते हैं, यूएनआरडब्ल्यूए बहुत न्यूज में रहता है। क्या है ये? United Nations Relief and Works Agency, और ये खास करके लिए पैलेस्टीन रेफ्यूजीज के लिए है। It's a specialised agency established by UNGA in 1949। सवाल आना का बड़ा, बहुत बड़ा चांस है। To provide assistance and protection to Palestinian refugees who were displaced following the 1948 Arab Israel conflict, और उनके डिसेंडेंट्स को मदद कर। तो ये डेडिकेटेड है पैलेस्टीनियंस के लिए, और इस पूरे राज, उस पूरे एरिया में, जैसे लेबनान हो, जॉर्डन हो, यहाँ ये पूरा सक्रिय रहता है, पैलेस्टीन रेफ्यूजीज के लिए लगा रहता है। 1949 से ही चालू है यूएनआरडब्ल्यूए। आइए, alliance for global good gender equity and equality, देखा नहीं होगा गुरु, इसको देखा है क्या आपने? नहीं देखा होगा। क्या है? इंडिया ने लॉन्च किया है alliance for global good gender, G G G E E three G two E, global good gender equity and equality, 2024 में लॉन्च हुआ है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के डेवोस में। ये अलायंस बोलता है भाई देखो, बेस्ट प्रैक्टिसेस अपनाएँगे, शेयर करेंगे नॉलेज को, इन्वेस्टमेंट बनाएँगे, हेल्थ वुमेन का अच्छा करेंगे, एजुकेशन एंटरप्राइज उनका अच्छा करेंगे, उनको एम्प्लॉयमेंट देंगे। ये सारी बात यहां की जाती है। यह है alliance for global good gender equity and equality. Bharat इसको लॉन्च कर रहा है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में, इसीलिए मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं। अगला मेरे पास है चैनके पोर्ट। चैनके पोर्ट आप देखिएगा, इस साउथ अमेरिका को थोड़ा हमने उल्टा ऐसा टिल्टेड कर दिया है। इधर देखिएगा कोलंबिया, इक्वाडोर, पेरू। इस पेरू कंट्री के वेस्टर्न भाग में पोर्ट है, इसका नाम है चैनके। चैनके कहा जाता है। चैनके पोर्ट इसलिए न्यूज में है क्योंकि चाइना 60% स्टेक होल्ड करता है यहां पर, और चाइना अपनी बढ़त और बढ़ा रहा है साउथ अमेरिका के इस भाग में, और पेरू उसकी तरफ जा रहा है। It signifies China's first control of a port in South America, that is Chancay Port. Chancay Port कहां है? पेरू है। चैनके पोर्ट कहां है? पेरू है। याद रखिएगा, क्वेश्चन आने की संभावना प्रबल है, प्रबल। ग्रीन फ्यूल अलायंस, ये क्या है भाई? Green fuels alliance India, GFAI, आपको एकदम सिंपल सा बता दें, it is an alliance between Denmark and India to boost collaborative efforts in the sustainable energy solution. तो डेनमार्क और इंडिया के बीच में है, पहला याद हो गया आपको। दूसरा, part of the green strategic partnership sign in 2020। तो 2020 में एक ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप साइन हो रही है between India and Denmark. This, this, uh, is also going to coincide with India's push for carbon neutrality. भाई भारत का पंचामृत कहता है कि भारत नेट न्यूट्रलिटी लाएगा 2070 तक, और डेनमार्क का टॉप रैंकिंग होगा 2024 क्लाइमेट रैंकिंग परफॉर्मेंस में। तो हो गया काम हमारा, हम उसी से ग्रुपिंग कर रहे हैं जो क्लाइमेट परफॉर्मेंस में नंबर 1 पे है, और हम अपना, अपना ग्रीन कार्बन न्यूट्रलिटी चाहते हैं। तो ये डेनमार्क और इंडिया के बीच में है, याद रखिएगा।
बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको गौर से सुनिएगा। यूएस कन्वेंशन है on, sorry, UN convention on the prevention and punishment of the crime of genocide. तो यूनाइटेड नेशन का एक जीनोसाइड कन्वेंशन है, आपको बता दें ये 1948 में मूव हुआ था और 1949 में साइन हो चुका था। In the present convention, genocide means any of the following acts committed with the intent to destroy in whole or in part a national, ethnical, racial or religious group as such, killing members of the group, causing serious bodily or mental harm to members of the group, deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about its physical destruction, imposing measures intended to prevent births within the group, forcibly मतलब ये सारा जीनोसाइड का पार्ट है, forcibly transferring children of the group to another group. As per this convention, the genocide is a crime whether committed during war time or peace time. India ने इसको रेटिफाई किया था 1959, but there is no legislation on the subject. हमारे पास कोई लेजिस्लेशन नहीं है, पर हमने इसको रेटिफाई किया था। आपके लिए सवाल, क्या इजराइल ने इसको रेटिफाई किया था? आपके लिए सवाल है, नीचे कमेंट करके जवाब दीजिए। क्या यूएन कन्वेंशन ऑन जीनोसाइड जो 1948 में मूव किया जाता है, 1949 से इफेक्टिव है, क्या इजराइल ने इसको साइन किया है? नीचे कमेंट करके बताइएगा, जरा देखते हैं आपका तैयारी। अगला सुन लीजिए, इंटरनेशनल ईयर ऑफ, भाई ये क्वेश्चन आ रहा है इस बार, ये पहले भी आ चुका था, पर हमको जैसे जैसे नया खबर मिलने लगा इसके बारे में, हम बड़ा खुश हुए कि ये क्वेश्चन आ रहा है, आ रहा है। The international year of camelids, camel ऊंट का साल है 2024। इस बिहेवियर को कान खोलकर सुन लीजिएगा और क्षमा याचना, ये कैमलिड्स मेरे एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक का पार्ट था इसलिए हम आपको दिखा दिए। ये क्वेश्चन आने की संभावना प्रबल है। एलिफेंट और कैमल, ये दो इस बार आने की संभावना प्रबल है। कैमल का हम्प स्टोर कर सकता है फैट को, which they can metabolize when food and water is scarce. ये बिल्कुल सही बात है, ये इसको मेटाबोलाइज कर सकते हैं। तो जो हम्प उनका जो नीचे पीछे निकला रहता है, कुछ डबल हम्प भी होते हैं, तो उनका हम्प यूज किया जाता है टू स्टोर सम फैट। इनको कॉम्बैट में भी यूज किया जाता है। घोड़े इनकी स्मेल से भाग जाते हैं, तो they are use because of their ability to scare horses. Camel smell spooks horses, चिल्ला चिल्ला के भाग जाएगा घोड़ा। एक चीज याद रखिएगा। दूसरा सुनिएगा बहुत गौर से, खराई ब्रीड जो भारत के पाई जाता है, स्पेशल एबिलिटी है survive on both dry land and in the sea. Kharai camel हमारे यहाँ ड्राई लैंड और सी दोनों पे रह सकता है, making it an ecotonal breed. ये इकोटोन है, इकोटोन का मतलब जहाँ दो इकोसिस्टम मिलते हैं। Recognized as a separate breed a few years ago by the National Bureau of Animal Genetic Resources, the Kharai camel is probably the only domesticated breed of camel that lives in dual ecosystem. It is the ninth recognized camel breed of India. और सुनिए, Kharai camels have a special ability to swim, ये स्विम भी करते हैं सी वाटर में, and feed on saline plants and mangroves, which is how they get their name Kharai, जो मतलब होता है सॉल्टी, गुजरात में इसको बोलते हैं सॉल्टी। They are known as दरिया तरु, मतलब स्विम कर सकते हैं। Due to their unique diet, these camels swim to islands near the shore in search of food, and they have adapted to the extreme climate of the desert, shallow or deep sea waters and high salinity. पानी को पार करके आराम से जा सकते हैं। यह है खराई कैमल। सुनिए, डबल हम्प्ड कैमल है जिसको बैक्ट्रियन कैमल भी बोला जाता है। They have two humps on their backs where they store fat. तो दो हम्प होता है कुछ कैमल के, वो बात किया जा रहा है। They are native to the harsh and arid regions of Central Asia. पर भारत में भी अगर आप देखेंगे तो नुब्रा वैली लद्दाख में डबल हम्प के कैमल मिलते हैं, स्मॉल पॉपुलेशन मिलते हैं, पर नेटिव नहीं है, नेटिव नहीं है। नेटिव कहाँ के? नेटिव है सेंट्रल एशिया के, they are native to Central Asia, पर मिलते हैं। They are smaller and slender than the one hump dromedary. ये स्मॉल होते हैं, स्लेंडर होते हैं। Their fur varies from beige to dark brown. ये सब कहानी कोई पूछेगा नहीं। आपका बता दें ये हर्ड में रहना पसंद करते हैं, ये एग्रेसिव भी हो जाते हैं, ये एग्रेसिव भी हो जाते हैं। And what I wanted to give you is they are, they are primarily herbivorous, they are primarily herbivorous. तो मतलब अगर सवाल आता है कि क्या वो हर्बीवोरस है, हाँ वो herbivorous. They are only herbivorous? No, they are primarily herbivorous, but, but as per my information they can become omnivorous also. And this is true about the double humped camels. तो याद रखिए अगर क्वेश्चन आता है they are herbivorous, yes they are herbivorous. I they are only herbivorous? No, they could be, there are exceptions which can they can turn to omnivorous भी बन सकते हैं, पर ये आपका ग्रासेस पे ही करते, तो अधिकतर 99% हर्बीवोरस ही होंगे। Camels have the ability to close their nostrils, अपना नाक बंद कर लेते हैं to prevent sand infiltration. They have also two rows of long lashes and a third eyelid. तो ये टू लैशेस और आईलिड होता है ताकि धूल को रोक सके आंख में आने से। Both structures help to protect their eyes in harsh environment. They also have thick hair that helps to protect them from the intense sunshine in the environment. Padded foot होता है, फीट होता है ताकि वो अच्छे से गर्म पे चल सकें। बहुत इंपॉर्टेंट को आपको दे दिया, ये क्वेश्चन आने की संभावना प्रबल है। आइए ऑपरेशन स्टॉर्म मेकर्स की बात करें। Storm makers 2, human trafficking fueled frauds are expanded, expanding beyond South East Asia. तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग फ्यूल्ड फ्रॉड्स हो रहे हैं। Victims are lured by fake jobs and forced to commit online fraud such as fake cryptocurrency, investment, work from home. ये सबसे लुभाया जाता है और फिर पैसा डूब जाता है। Victims are also subjected to physical abuse. इसी को रोकने के लिए इंटरपोल ने इसको लॉन्च किया है, ऑपरेशन स्टॉर्म मेकर्स। भारत भी इसका एक मेंबर है, 27 including India, to target fraud schemes fueled by victims of human trafficking. तो मतलब अपने को ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी बचानी है और ऑनलाइन जो फ्रॉड हो रहा है और उससे ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही उसको रोकना है। Operation storm makers. Article 99 of the UN charter, सुनिएगा गौर से। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी, सिक्योरिटी जनरल की बात करें, सेक्रेटरी जनरल की बात करें, has decided to invoke Article 99 of the UN Charter and has urged the UN Security Council to act on the humanitarian crisis. तो गाजा में पहली बार देखा गया 10 साल में इसको इन्वोक किया गया। ये है क्या? Is a special discretionary power given to the Secretary General which allows the UN Secretary General to bring to the attention of the UN Security Council any matter, any matter which in his opinion may threaten the maintenance of international peace and security. तो सेक्रेटरी जनरल को पावर है या सेक्रेटरी जनरल को पावर है, भाई इस मुद्दे को यूएनएससी में उठाओ, आर्टिकल 99 को किया जा सकता है इन्वोक।
Geneva Conventions are a set of treaties and protocols that countries must follow during war time. याद रखिएगा जेनेवा कन्वेंशंस बहुत इंपॉर्टेंट रहे हैं वॉर टाइम के लिए, क्या-क्या होना है ये जेनेवा कन्वेंशंस बताते हैं कि ड्यूरिंग वॉर टाइम क्या प्रोटोकॉल्स फॉलो करना है। इसमें चार प्रोटोकॉल आते हैं, चार कन्वेंशन आते हैं, तीन प्रोटोकॉल चार कन्वेंशन है। पहला प्रोटोकॉल है कि प्रोटेक्ट करना है वुंड और सिक सोल्जर्स को। सेकंड है protect wounded, sick and shipwrecked military personnel at sea. Third है applies to prisoners of war detailing their human treatment during the captivity, तो प्रिजनर ऑफ वॉर के लिए भी है। चौथा है it offers protections to civilians including those in that occupied territory, ये भी है। तीन प्रोटोकॉल है protecting victims international conflicts including wars of liberation. Protocol 2 1977 में protecting victims in non international armed conflict. And third में created an additional emblem the red crystal which has the same international status as the red cross and the red crescent emblems. तो एम्बलम बनाने की बात की गई है यहाँ पे। इंडिया इन सबको रेटिफाई किया है, आपको बता दें India has ratified these Geneva Conventions. In addition, it has also ratified the third protocol of 2005. Sorry, uh, third protocol भी हमने किया। However, India did not ratify the additional protocols 1 and 2. हमने इन दोनों को रेटिफाई नहीं किया है। हमने 2005 को किया है, पहले दो को नहीं किया है। एकदम पीटी का क्वेश्चन आता हुआ दिख रहा है, याद रखिएगा। हमने इन दोनों प्रोटोकॉल को रेटिफाई नहीं किया, इसको कर चुके हैं और इन तीनों को यहाँ पे कर चुके हैं, या इन चारों को यहाँ कर चुके हैं, इसको कर चुके हैं, इसको हमने नहीं किया है। आगे बढ़िए। पेरिस क्लब आपको बता दिया था, इनफॉर्मल ग्रुप है, क्रेडिटर कंट्रीज हैं, ये सारी कंट्रीज बहुत बड़ी बड़ी हैं, ओईसीडी की कंट्रीज हैं, and they are trying to put in monies to help out the countries that are not able to fund their projects well. और यहाँ पे बहुत ज्यादा वो पैसा दे चुके हैं। 1956 में क्रिएट हुआ था when the first negotiation between Argentina and its public creditors took place in Paris. तो बड़े बड़े कंट्रीज हैं, ओईसीडी की कंट्रीज हैं। भारत इसका मेंबर हो ही नहीं सकता, भारत इसका मेंबर नहीं है। India is not a member of this Paris Club. आगे देखते हैं 1970 UNESCO convention on the means of prohibiting, तो क्या है 1970 का यूनेस्को कन्वेंशन, इसका देखिएगा, means of prohibiting and preventing the illicit import, export and transfer of ownership of cultural property. मेरे कल्चरल प्रॉपर्टी का ओनरशिप, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, इलिसिट जो भी हो रहा है वो सब इस कन्वेंशन के तहत प्रतिबंधित है और भारत इसका सिग्नेटरी है। मतलब मेरे यहां से कोई चोरी करके कल्चरल चीज बाहर ले जाएगा तो मैं इस कन्वेंशन के तहत बोलूंगा भाई वापस दे, मेरा ओनरशिप है, ये मुझे वापस दे दे। अगला गोल्डन गेट डिक्लेरेशन क्या है? गोल्डन गेट डिक्लेरेशन याद रखिएगा, थर्टीएथ मीटिंग हुई थी, APEC economic leaders meeting held in San Francisco USA. This declaration, तो गोल्डन गेट क्या बोलता है? प्रीवियस एपेक वर्क के ऊपर वर्क करके बोलता है की area such as resilience, sustainability, interconnection, innovation and inclusion. The declaration underscores the commitment to creating a resilient and sustainable future for all. तो एक कहानी है गोल्डन गेट डिक्लेरेशन जिसमें कि रेजिलिएंट फ्यूचर फॉर ऑल की बात की गई है, रेजिलिएंट फ्यूचर फॉर ऑल की बात की गई है। ये है गोल्डन गेट डिक्लेरेशन। और देखते हैं राइज एक्सेलरेटर क्या है। Rise accelerator India and Australia के ने चालू किया है, support startups and small to mid size enterprises को लिए, और इसको सीएसआईआरओ जो कि ऑस्ट्रेलिया की नेशनल साइंस एजेंसी है और भारत का अटल इनोवेशन मिशन मिलकर इसको चालू की है राइज एक्सेलरेटर को, ताकि स्टार्टअप को पैसा दिया जा सके। और समझिएगा ऑपरेशन करुणा कहां हुआ था, आपको बता दें ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देने के लिए कहां, म्यांमार में, which is affected by cyclone Mocha. तो मोका जैसे यहां पहुंचा उसको वहां पे असिस्टेंस देने के लिए हमने ऑपरेशन करुणा लॉन्च किया। वाइड स्प्रेड डिवास्टेशन हुए थे बांग्लादेश और म्यांमार में, उसी को मदद करने के लिए हमने अपना शिप, मटेरियल और जियोपॉलिटिक्स को देखते हुए हमने अपने लोगों को भेजा था। यहाँ शिप हमारी आईएनएस शिवालिक गई थी एंड सावित्री एंड कमोटा ये गई थी ताकि हम वहां पे रिलीफ मटेरियल पहुंचा सके। तो आईएनएस शिवालिक, कमोटा और सावित्री यहाँ पे हमने भेजा था। यह है operation Karuna, operation Karuna. Innovation handshake किसके बीच में है? भारत और यूएसए के बीच में एक इनोवेशन हैंडशेक है। Innovation handshake to deepen bilateral tech ties, जो, जो हमारा टेक्निकल टाइज है उसको करने के लिए। और आपको बता दें आईसीईटी भी भारत और यूएसए के बीच में है। आईसीईटी जो आपका इनिशिएटिव है for critical and emerging technologies. और सुनिए बड़ा इंपॉर्टेंट है the Ben Gurion canal. The Ben Gurion canal कहाँ है? अभी आप सुएज कैनाल से जाते हैं, सुएज कैनाल से जाते हैं, ये सिनाई पेनिनसुला है, सिनाई पेनिनसुला है। ये वाला जो पार्ट है उसका नाम है नेगेव डेजर्ट। ये है नेगेव डेजर्ट। ये क्वेश्चन आ रहा है गुरु, याद रखिएगा, नेगेव डेजर्ट है ये। यहां से कोशिश की जा रही है कनाल बनाने की, मतलब मैं रेड सी से गल्फ ऑफ एक्वाबा में जाऊंगा और फिर मैं इसको पार करूंगा बेन गुरियन कैनाल को, सीधे पहुंच जाऊंगा मेडिटेरेनियन सी में। तो ये सुएज को काउंटर करने के लिए बेन गुरियन बनाया जा रहा है, जो नेगेव डेजर्ट से पास करेगा, नेगेव डेजर्ट से पास करेगा। नेगेव डेजर्ट इजराइल का सदर्न पार्ट नेगेव डेजर्ट। और सुनिए ईस्टर्न मैरीटाइम कॉरिडोर कहां है? ईस्टर्न मैरीटाइम कॉरिडोर कहां है बता दें आपको। अभी भारत यहां से पहुंचता है रशिया ऐसे करके, हम सोच रहे हैं यहां सीधे चेन्नई से व्लादिवोस्टोक पहुंच जाए, यहां पे पहुंच के हम आराम से एंजॉय करेंगे, ये हमारा समय भी कम हो जाएगा। तो सी ऑफ जापान से पास करेगा, I am so sorry, Sea of Japan से पास करेगा, ये पास करेगा east, east and the South China Sea, Malacca Strait से बे ऑफ बंगाल और अंडमान सी को पार करते हुए सीधा आपके यहां आ जाएगा। तो यहां से पास करेगा। मान लीजिए ये मेरा हो गया आपका Bay of Bengal, Andaman Sea, Malacca Strait, मैं यहां पहुंच गया साउथ चाइना सी में और मैं ऊपर जा रहा हूं सी ऑफ जापान तक। तो स्ट्रेट्स को पास करते करते जाऊंगा। एक बार इस सारे रास्ते पे स्ट्रेट्स कौन कौन से पड़ते हैं जरूर देख लीजिएगा। स्ट्रेट ऑफ मलक्का बड़ा आसान पड़ गया यहाँ आपके लिए। यहाँ पे मुझे ताइवान स्ट्रेट मिल सकता है, लूजॉन स्ट्रेट मिल सकता है, और ऊपर जाऊंगा तो मुझे यहाँ पे मिलेगा कोरियन स्ट्रेट या फिर द सुशिमा स्ट्रेट, वो भी मुझे यहाँ मिल सकता है। Tsushima, the Taiwan, Luzon Strait, यहाँ मलक्का स्ट्रेट है, ये आप देख सकते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। तो ये एक नया, इसको बोला जा रहा है ईस्टर्न मैरीटाइम कॉरिडोर, जिससे मैं चेन्नई से यहां तक पहुंच सकता हूं आराम से। अगला देखते हैं, आइए।
वीजा शॉपिंग क्या होती है? वीजा शॉपिंग क्या होती है देखिएगा, प्रैक्टिस होती है जहां इंडिविजुअल वीजा तो लेते हैं पर उस कंट्री में जाते नहीं है। जैसे कई बार देखा जाता है लोग शेंगेन वीजा ले लिए, शेंगेन वीजा को लेकर वो कहीं पहुंचे पर वो उस कंट्री में उनको नहीं जाना था, उनको किसी और कंट्री में जाना था। तो क्या हुआ, उन्होंने खरीद तो लिया वीजा और वो कहीं और चले गए। तो आप जब अपने आप को ऐसा गायब दिखाना चाहते हो कि मैं ऐसा वीजा खरीदूं जिससे मैं कहीं जाना चाह रहा हूं, वो इंटेंडेड लोगों को पता ना चले, इसलिए इसको लोग वीजा शॉपिंग कहते हैं। It is not illegal, ये इलीगल तो नहीं है, but if the traveller follows the norms and guidelines of the visa process तब सही है, जिनको वैलिड परमिशन मिल जाएगी। पर एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है, पता ही नहीं चलता गए क्या हो। You may not intend to visit that country, still you are having the visa of that country. This is a problem called as visa shopping. Visa shopping. अच्छा, ये हमारा आखिरी चीज था और हम आपको बता दें होमवर्क है आपके लिए, आपको ये जरूर देखकर जाना है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी देख के जाइएगा, the four power agreement on Berlin 1971, intermediate range nuclear forces treaty 1987, strategic arms limitation talk SALT and START treaties 1972 जो चालू हुआ था, हेलसिंकी अकॉर्ड्स 1975। इसको बिना देखे आप नहीं जाएंगे एग्जाम देने। ये आपका एक छोटा सा होमवर्क था जो हम आपको देना चाह रहे थे। साथ ही में हम आपको कुछ चीजें बता दें, देखिए आपके लिए बहुत कुछ हम कोशिश करते रहते हैं। अगर आपको सेशन पसंद आया रैपिड मोड में तो जरूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। लाइक पहुंचाइए ताकि आपका मोटिवेशन हमें भी आए और हम आपको और नई चीज दिखाएंगे अगले एक दो दिन में। ये रैंकर्स आपका फोटोग्राफ हमें यहाँ पे चाहिए, अब याद रखिएगा। आपकी समस्या समाधान हमारा, और समाधान का सबसे पहला स्टेप आपको बता दें अफोर्डेबिलिटी। अगर आप में से किसी को भी लगता है आपके जानने में कोई है जिसको अगर वो कोर्स ले ले और मेहनत कर ले हमारे साथ तो विजय बन जाएगा। चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में उसका विजय रथ जो है हम बढ़िया से चला देंगे। आपको सिर्फ CMC कोड लगाना है। आप कोई भी प्लस पे, वेब पे, ऐप पे कहीं भी डाउनलोड करके आप कोई भी कोर्स लीजिए, वहां CMC कोड डालिए। पंद्रह महीने का कोर्स हमारा चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में है, मतलब पूरे पंद्रह महीने प्रीलिम्स से लेकर मेंस तक का साथ है हमारा आपका, वो साथ हम छोड़ेंगे नहीं। तो CMC कोड पर आपको लाभ मिल सकता है। बैचेस हमारे दो, एक आरंभ बैच है आपको बता दें, आरंभ बैच है हमारा जो चालू हो रहा है जून बारह से, ये इंग्लिश मोड में होगा, और triumph batch starting from English, starting from your June eight, that is today onwards, and it is totally in English. तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। दो हज़ार छब्बीस के लिए भी मेरे पास बैच है, ये मिशन बैच है, तो दो साल का तैयारी है आपका, वो भी आप ले सकते हैं CMC कोड पर। And we got our assurance. आप पीटी दीजिए, हम मेंस में मदद करेंगे, मेंस दीजिए, हम इंटरव्यू में मदद करेंगे। अगर आपका नहीं हुआ और आप हमारे साथ दो साल से जुड़े हुए हैं, हम आपका रिफंड करेंगे। ये टेस्ट होगा कल, जरूर दे दीजिएगा, मॉक टेस्ट है, देना ही देना है आपको। And we got our batches options launching, plus we have got our one rupee का टेस्ट सीरीज जो आपको मिल रहा है दो हज़ार चौबीस के लिए। एंड सीसैट का अगर मन में डर है तो जरूर इस सीसैट के कोर्स को लेकर जल्दी से देख डालिए, समय कम है और समय बचाइए और पढ़िए और जल्दी से एकदम जल्दी से क्रैक एग्जामिनेशन को। जय हिंद, जय हिंद। आपको और समझ नहीं लेंगे, जय हिंद। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और याद रखिएगा, निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। जय हिंद एवरीवन।